हमें पिछले कई दुनों से खबर आ रही थी कि इस इलाके में आतंगवादी लाइन अफ कंट्रोल के पार से इन्फिल्ट्रेशन करने की कोशिश करेंगे कल यानि 28 तारीक को हमारी इंटेजिंसें ने खबर दी कि यहाँ इन्फिल्ट्रेशन तंधार और मच्छल के इलाके से होगा इसी खबर की पुष्टी जम्मु एन कश्मीर पुलिस दुवारा की गई या खबर की पुष्टी होने के बाद इंडियन आर्मी जम्मु एन कश्मीर पुलिस और बीएसेफ ने मिलकर के जो दुश्मन के टेर्रिस्ट के आने वाले इन इलाकों में रास्ते हैं उन रास्तों पे एंबुच लगाया रात को तक्रिबन आठ बजे मच्छल के इलाके में इन फिल्ट्रेशन की कोशिश करते हुए टेर्रिस्ट और हमारी एंबुच पार्टी की बीज में मुढदेट शुरू हो गई यहां मुढदेट चली रही थी कि रात को नौ बजे तंधार के इलाके में भी मुढदेट शुरू हो गई इन दोनों ओपरेशन के दोरान मच्छल में दो आतंगवादी और तंधार में एक आतंगवादी मारा गया इसके लावा यहाँ भी खबर है कि तंधार में एक आदंगवादी इस operation में बुरी तना घायल हुआ है इन operations जो कि दुर्गम इलाके में हुए हैं और खराब मौसम में हुए हैं इसमें इस सफलता के लिए मैं सभी security forces को बजाई देता हूँ और मैं वरोसले लाता हूँ कि सभी security forces JNK में शान्ती को बहार रखने के लिए अतक पर है